मेरा एक स्टूडेंट मुझसे कहता था, जब भी डाउट पूछने आता था ना, तो बोलता था सर सवाल डिफिकल्ट नहीं है, अटपटा है, मुझसे हुआ नहीं। मैंने पूछा यार अटपटा क्या होता है, <laughs> डिफिकल्ट समझ में आ गया, इजी समझ में आ गया। तो वो कह रहा था सर maths के कुछ सवालों में कई बार ना डिफिकल्ट ना होते हुए भी हम वो एक लीनियर अप्रोच नहीं ढूंढ पाते, है ना। यहाँ से शुरू करना है, यहाँ पे जाना है, सीधे सीधे चले जाओ, हम इधर उधर भटकते रहते हैं और सोल्व नहीं कर पाते। तो IIT के पुराने सवाल हैं कई सारे, जो सवाल देख के आपको लगेगा कि यार सवाल तो सिंपल है, करने बैठोगे तो छटपटाओगे थोड़ा, एकदम से पेन चलेगा नहीं। बच्चे मुझसे ये वाला सवाल बहुत बार पूछने आते हैं, मैंने सोचा चलो डिस्कस करता हूँ, है ना। कई बच्चे तो क्या है इसका सही आंसर भी निकाल देते हैं, फिर भी बोलते हैं सर लेकिन सोल्यूशन बताओ क्या होगा, सही आंसर निकाल लेते हैं वो। कई तरीके हैं सॉल्व करने के इसको, आ, बहुत साधारण एक तरीका है, वो बता देता हूं मैं आपको। आप भी कमेंट करके बताना अगर कोई अप्रोच आपको लगे कि हाँ यार ये बड़ी मज़ेदार लगी तो मुझे ज़रूर बताना, ठीक है, मज़ा आएगा डिस्कस करके। The maximum value of this, है ना, अंडर द रेस्ट्रिक्शन। अच्छा यहाँ पे alpha one alpha two alpha n, ये जीरो से पाई बाई टू दे दिए, तो ये जो क्वांटिटी है ना ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी है ना, सारी टर्म्स पॉजिटिव हो गई, ठीक है ना, पॉजिटिव टर्म्स हैं, ओके। अच्छा ये एक चीज दे दी इसने, cot alpha one cot alpha two cot alpha n तक का प्रोडक्ट जो है वन दे दिया है ना। चार ऑप्शन है, मैक्सिमम वैल्यू बतानी है इसकी। सोचो, अगर आपने ये अभी तक नहीं सॉल्व किया, सवाल सॉल्व करना चाहिए, हक बनता है, सही सवाल है। ये सवाल रिपीट भी हो सकता है जेईई मेन में। स्क्रीन कर दी खाली, पहले आप सोचो, ठीक है, और फिर मेरे सोल्यूशन को देखना, ठीक है। ई की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है जो है cos alpha one into cos alpha two into cos alpha n, है ना। मुझे ये क्वांटिटी दे रखी है ना, तो कोट को मैं कोस में कन्वर्ट कर लेता हूं, कोस बाय साइन, क्योंकि कोट और कोस का तो कोई मेल नहीं है, कोट को कोस साइन में तो लाना ही है। ये बात तो सबसे पहले स्टेप पे ही सूझ जानी चाहिए आपको, है ना। कोट और कोस का तो कोई मेल ही नहीं है ना, कोट कोस का आपस में कोई मेल नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोस का प्रोडक्ट और साइन का प्रोडक्ट बराबर है, इसको राइट में ले जाऊं तो ठीक है, तो हम बोल सकते हैं cos alpha one into cos alpha two and so on cos alpha n, this product is equal to sine alpha one into sine alpha two and so on sine alpha n, right. Clear हो गई बात। इसका इस्तेमाल कर लो एक बार आप, है ना, इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू निकालने के प्रोसीजर में, तो हो जाएगा सवाल सॉल्व। मैंने इसका स्क्वायर कर दिया दोनों तरफ, तो ई स्क्वायर आ गया cos square alpha one cos square alpha two and so on cos square alpha one, है ना। और इस स्क्वायर को फिर ऐसा दो बार लिख दिया है ना, cos alpha one into cos alpha two into cos alpha three and so on cos alpha n, ठीक है, है ना, इनटू एक बार और लिख दिया है ना, cos alpha one into cos alpha one cos alpha two into cos alpha two, है ना, cos alpha n into cos alpha n, right. और ये ब्रैकेट को मैं रिप्लेस कर रहा हूं साइन वाली टर्म से, ठीक है। तो यहाँ हो गया sine alpha one sine alpha two sine alpha n into cos alpha one cos alpha two cos alpha n, ठीक है। अब यहां से फील आ रही है कि sine alpha one cos alpha one की जोड़ी बना लेते हैं, sine alpha one cos alpha one की जोड़ी बना लो, sine alpha two cos alpha two की जोड़ी बना लो, and so on sine alpha n cos alpha n की जोड़ी बना लो, ठीक है। एन ब्रैकेट हुई, सब में टू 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 होता तो मजा आ जाता, तो सब में यहाँ पे टू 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 कर दिया मैंने, तो ये एन टू अपने आप तो आएंगे नहीं, डिवाइड करना होगा, तो ये लो टू की पावर एन लेफ्ट साइड में भी लिख देता हूं मैं, ठीक है, करेक्ट है। तो टू की power n into E square आ गया sine two alpha one sine two alpha two and so on sine two alpha n, ठीक है। अब two alpha one two alpha two को देखोगे वो जीरो से पाए हो गए, और साइन जीरो से पाए है ना पॉजिटिव ही रहती हैं सारी टर्म्स, यहाँ पे अभी भी पॉजिटिव ही हैं, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू पूछी है तो इसका मैक्सिमम वन, इसका मैक्सिमम वन, इसका मैक्सिमम वन, तो राइट साइड का मैक्सिमम वैल्यू वन होगा। तो मैं ये बोल सकता हूं कि इसका जो मैक्सिमम वैल्यू है वो तब होगा जब राइट मैक्सिमम हो, राइट मैक्सिमम वन हो गया। यहां से आप इजीली निकाल सकते हो ई मैक्सिमम, इसको लाओ नीचे, स्क्वायर हटाओगे तो वन बाई टू पावर करनी पड़ेगी, वन अपॉन टू की पावर एन बाई टू है ना, वन अपॉन टू की power n by two, one upon two की पावर एन बाई टू। हो गया सोल्व, आ गया ई का मैक्सिमम वैल्यू। इस सोल्यूशन को फील करना, और कोई सोल्यूशन आपके पास है कमेंट में बताना मुझको। सोल्यूशन इसके और भी हैं, एक सोल्यूशन और है, मुझे लगा ये तुम तक पहुंचाऊं तो ज्यादा सीखने को मिलेगा।